कि जैहिंद प्यारे बच्चों सामाजिक प्रगतिशीर संसा उतरप्रदेश के यूट्यूब चैनल पर दी जा रही शिक्षा के NCRT की गणित विश्य की पहले अध्याय का ये चोथा वीडियो है जिसमें मैं मास्टर सहीद आपको पढ़ा रहा हूं प्यारे बच्चों इससे पहले हमने संख्याओं में अल्प विराम की बात की थी और वो भारतिय पध्धती और अंतराश्ट्रिय पध्धती दोनों में हमने बताया था कि कहां हम अल्प विराम का प्रयोग कैसे करते हैं आज का जो पहला बिंदू है संख्याओं का विवहारिक प्रयोग है प्यारे बच्चों अगर हम लंबाई की बात करते हैं तो लंबाई के कई मातरक होते हैं जैसे अगर हम दोड की बात करते हैं तो जब बच्चों की दोड लगवाई जाती है तो उसमें कहा जाता है कि 100 मीटर रेस या 400 मीटर दोड या 800 मीटर दोड तो यहां जो मातरक है वो क्या है मीटर है लेकिन अगर आप अपनी कौपी या किताब की पैमाईश करते हैं उसकी माप करते हैं तो उसकी माप इस प्रकार लिखी जाती है कि 15 सेंटी मीटर या 20 सेंटी मीटर या 30 सेंटी मीटर और इसके अलावा एक मातरक और होता है जो इंच होता है यानि कि अगर आप इन ही चीजों को इंच में भी प्रदर्शित कर सकते हैं लेकिन अगर आप पैंसिल की मोटाई मापने की बात करें तो उसमें ये सेंटी मीटर का जो मातरक है वो बड़ा हो जाता है यानि अगर बड़ी दूरी थी तो हमने मीटर में मापा उससे छोटी दूरी आई सेंटी मीटर में मापा अगर और छोटी दूरी हो जाएगी जैसे अगर हम बात करें पैंसिल की मोटाई की तो मान लिया वो 10 या 11 मिली मीटर हो जाती है यानि यह और छोटा मातरक हो गया है मिली मीटर इससे बड़ा मातरक भी आप लिख सकते हैं जैसे अगर हम बात करें कि दो शहरों के बीच की दूरी कि चर्थावल से मुझफण अगर की दूरी मालिया हम लिखते हैं 15 किलो मीटर है तो यहां जो मातरक है वो किलो मीटर है तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जो विवहार में हम संख्याओं का प्रयोग करते हैं उसक साथ में मातरक जुड़ा होता है और मातरक से संख्या छोटी या बड़ी हो जाती है प्यारे बच्चों हम यह जो एक्जामपल हमने दिये हैं तो हम इन से कंक्लूजन निकालते हैं कि अगर हम एक मीटर की बात करें तो यह एक मीटर में सो सेंटीमीटर हो जाएंगे और एक हजार मिली मीटर हो जाते हैं इस प्रकार आपने देखा कि अगर बड़ी माप करनी हो तो वह हम किलो मीटर में उससे छोटी मीटर में उससे छोटी फिर हम किसमें करते हैं कि सेंटी मीटर्या मीली मीट या फिर और नीचे जा सकते हैं माइक्रो मेटर हे सकता है 20 मीटर भी वो सकता है यह ओर चोटी माप हैं जिन्हें आगे चलकर आप पढ़ेंगे जिसा आपके पास में इसstesimana का सबी reinforcement पास में रहता होगा तो यहां आप देख रहे हैं एक तो यह हैं इन ऀधर जो अधर इसके और ने इंतर्ट अधर यह यह सांज करें यह हैं या श्तौम स्बस्नेट आठ नो दस ग्यारा बारा यानि यह बारा इंच हो गया तो यहां आप देख रहे होंगे कि इधर यह 30 सेंटीमीटर है और चुकि एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होता है तो यह 300 मिलीमीटर हो जाएगा तो यह इस स्केल से आप एक मिलीमीटर तक की नाप ले सकते हैं या ज्यादा से ज्यादा आप इसमें 12 इंच तक की माप ले सकते हैं 12 इंच के बाद में हम देखते हैं कि यह फीट हो जाती है और भी बहुत सारे मातरक हो सकते हैं तो यह विभिन मातरक हमने लंबाई के बताए हैं उसी प्रकार अगर आप दूद या पानी की बात करते हैं तो वो लीटर हो जाता है और अगर हम छोटी उससे छोटा मातरक ले एक हजार मिली लीटर हो जाते हैं प्यारे बच्चों उसी तरह से आप वेट की बात कर सकते हैं कि जो वजन है उसका किलोग्राम होता है एक किलोग्राम बराबर होता है एक हजार ग्राम आपने देखा होगा कि अगर हम कोई चीज कम लेने जाते हैं तो उसमें ये देखा गया है कि एक किलोग्राम या आधा किलोग्राम या आधा किलोग्राम को आजकर हम कह देते हैं पांच सो ग्राम या एक पाव आपने सुना हो होगा नई सुना तो एक पाव होता है और वह पाव जो है वन बाई फोर केजी होता है और उसे ही हम 250 ग्राम कह देते हैं तो यह हमारी जो माप है यह वजन की है उसी तरह से अगर कुछ लिक्विड में है तो एक लीटर होता है अच्छे इससे छोटी माप भी हो सकती है जैसा अगर हम बात करें एक ग्राम में एक हजार मिली ग्राम होता है जैसे यहां था मिली मीटर उसी प्रकार यहां मिली ग्राम होता है अगर हम मिली हम लेचे हैं जैसे एगर दवायों की बात करते हैं तो उस पर मिलीग्राममें जो उनकी क्वांटिटी है आगर आपने दवाई का रह देखा हो तो उससे से रहे पर पर पीछे की तरफ लिखा रहता है कि यह इतने मिलीग्राम इसमेड ग्राम यह तरी मिलीग्राम gaining आप करते हैं एक लीटर में उसी प्रकार एक हजार मिली लीटर हो जाते हैं और इसी प्रकार यह और आगे भी बढ़ सकते हैं लेकिन आम तोर से लीटर में हमें बस मिली लीटर की ही जरूरत होती है अच्छे यहां हम एक बात और करते हैं एक आकलन करते हैं लग भग आपने सुना होगा लग भग क्या होता है अगर हम exact किसी चीज को नहीं लिख पा रहे हैं या किसी संख्या का आकलन हम नहीं कर पा रहे हैं बहने लग भग लिख देते हैं जैसे मिसाल के तोर पर हमने कहा के मैदान में भीड थी और खेल को देखने वाले दर्शकों की संख्या लग भग 50.000 थी अब वो 50,000 से 1,500, 100, 200 उपर या नीचे हो सकती है और हम जैसे किसी खेत की बात करें तो उस खेत में हम कहते हैं कि इसमें लग भग 100 क्वेंटल गन्ना हो जाएगा अब 100 क्वेंटल का मतलब यह है कि वो थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है या किसी खेत को देख के हम कह देते हैं कि यह लग भग 8 विगा होगा तो इस तरह के से जहां हम exact आकलन ना कर पाते हूं वहां हम लग भग का प्रयोग करते हैं और इनी लग भग के प्रयोग का सही मान निकालने के लिए हम सन निकट मान निकालते हैं और उसी सन्निकट मान कि हम यहां बात कर रहे हैं एक लाइन आप यह बनाईए और इसमें माल लिया एक दो तीन चार आप छेट साथ आट नो दस ग्यार चलो कोई बात नहीं जैसे माल लिये यह आपके पास में यह 19 हो गया, यह 20, यह 21, यह 22, यह 23, यह 24, 25, 26, 27, 28, 29 और 30 और यह माल लिया 31 हो गया अब एक संख्या आपके पास में यह है, और एक संख्या आपके पास में यह है, और एक संख्या आपके पास में यह है, अब अगर हम सन निकट मान की बात करें, तो मुझे आप ये बताईए कि यहां दहाई जो है ये एक तो 20 है और एक आपके पास में 30 है तो अब ये बताईए कि ये जो 24 है वो 30 के ज्यादा करीब है ज्यादा समीप है या 20 के अब देखो यह लाइन इतनी है और यह लाइन इतनी है इस लाइन से भी आपको अंदाजा हो रहा है कि जो 24 है वो इस संख्या के यानि 20 के ज्यादा समीप है तीस के मुकाबले तो इसलिए अगर हम सननिकट मान की बात करें तो 24 का सननिकट मान कितना हो जाएगा बीस अगर उसी प्रकार हम 26 की बात करें तो 26 30 के ज्यादा करीब है तो इसलिए 26 का जो सननिकट मान होगा वो तीस हो जाएगा अब यहां एक बात और है कि अगर यह 25 की बात हो 25 तो 30 से और 20 से बराबर दूरी पर है तो हम 25 के केस में क्या करेंगे कि 25 का सननिकट मान लेना हो तो आम तोर से यह लिया जाता है कि अगर हम 25 का सननिकट मान लें तो वो भी 30 हो जाएगा यानि कि यहां कम नहीं करना है, बलके ज्यादा कर देना है, सन्निकट मान अगर लेना हो, तो वो 30 ले लेना है, इसी प्रकार आप और भी मान हो सकते हैं, यहां से आपको ये पता चला, कि अगर 25 से छोटा हो, तो वो इधर चला जाएगा, और अगर 25 से बड़ा हो, तो वो इधर चला इसी प्रकार हम सेकडे की भी बात कर सकते हैं, जैसा मालिया 149 है, अगर हम इसका सन्निकट मान लें, तो वो 100 हो जाएगा, और अगर हम 151 की भी बात करें, तो इसका सन्निकट मान क्या हो जाएगा? 200 हो जाएगा, इसी प्रकार आप 1000 की भी बात कर सकते हैं, मालिया आपके पास में 501 ही है तो इसका सन्निकट मान 1000 हो जाएगा और अगर हम 499 की बात करें तो इसका सन्निकट मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा यहां अगर हम इसकी बात करते तो 499 का सन्निकट मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा इसी तरह से आप आगे भी सन्निकट मान ले सकते हैं दस हजार लाग, दस लाग, करोड, दस करोड इसी तरीके से आप वो सारे सन्निकट मान यानि approximate value ले सकते हैं इसी approximate value की बात हम यहां कर रहे थे बस यह बात ध्यान रखनी है कि जो आपका बीच की संख्या है उसका सन्निकट मान हम हमेशा आगे ले लेते हैं यानि कि जैसे 5 का अगर हम बात करें तो वो 10 हो जाएगा अच्छे इसी में एक और चीज भी यहां दी हुई है आपकी फुस्तक में योग अथ्वा अंतर का आकलन यानि कि इसमें हम लगभग मान कैसे लेते हैं देखो यह भी आसान है जैसा अगर हमने आपने कहा कि 5,290 प्लस 17,986 अभी अभी आपको हमने उपर समझाए अब इसका सन्निकट मान कितना होगा बताईए इसका सन्निकट मान हो जाएगा 5,000 और इसका सन्निकट मान कितना हो जाएगा 17,986 है तो अगर हम इसका 1000 में सन्निकट मान ले तो ये कितना हो जाएगा 18000 अब 18 और 5 को जोड़ दिया तो ये कितना आ गया 23000 इसी तरीके से आगे भी सन्निकट मान लिए जा सकते हैं अगर मान लिए ये हमने जोड़ की बात की है अगर हम घटा की बात करें 5673 दिया है आपकी पुस्तक में माइनस 436 दिया है तो अगर हम 1000 में सन्निकट मान ले तो 5673 का सन्निकट मान कितना हो जाएगा 6,000, 436 का सननिकटमान 1,000 की बात करें सेक्डे में तो 400 हो जाएगा लेकिन अगर 1,000 मिले तो इसका सननिकटमान 0 हो जाएगा और ये लग भग में इसकी value कितने हो जाएगी 6,000 हो जाएगी इसी प्रकार आप और संख्याओं का आकलन कर सकते हैं गुणा में कैसे आकलन करते हैं ये भी हम आपको एक बार समझा रहे हैं अच्छा गुणा की अगर हम बात करें तो गुणा में हमें ये लेना है कि जो अधिक्तम सननिकटमान हो सकता है प्रते गुणा की जाने वाली संख्या को उसके बड़े अस्थान तक जो सननिकटमान हम ले सकते हैं वो हमें लेना है जैसे फॉर एक्जामपल 63 गुणा 182 है हमने अभी अभी कहा कि जितना अधिक्तम सननिकटमान ले सकते हैं जैसे ये 63 है इसका अधिक्तम सननिकटमान कितना हो जाएगा 60 अब 0 तो लेना नहीं है चुकि 0 करेंगे तो पूरा मामला 0 हो जाएगा और 182 का आधिकतम सन्निकटमान कितना हो सकता है 200 हो सकता है इस तरीके से आप 6 दुनी 12 तो इसका अगर हम बात करें सन्निकटमान की तो ये 12,000 हो जाएगा इसी प्रकार से आप और भी ले सकते हैं जैसा माल लिया हम गुणा कर रहे हैं 436 गुणा 5402 तो इसका सन्निकटमान 400 का अधिकतम लेना है तो 400 का 1000 तो लेना है नहीं चुकि वो स्चुन नहीं हो जाएगा तो इसका 400 हो गया और 5402 का सन्निकटमान हो गया 5000 और ये वहिया पांचोक 20 और ये 0, 3, 2, 5, 3, 4, 5 पिकाई, धाई, सेकडा, हजार, दसजार, लाग, दस लाग यानि ये 20 लाग इसका लगभग सन्निकटमान गुना में हमने प्राप्ट कर लिए इसी तरीके से आप आगे भी इसका आकलन कर सकते हैं अच्चा कोश्टक का परियोग इसमें दिया हुआ है कई बार ऐसा हो जाता है कि हमें अगर कहीं कोश्टक सही तरीके से लगा हुआ ना हो तो हमारा उत्तर कुछ गल्ट आ जाता है तो कोश्ठक के प्रियोग के अगर हम बात करते हैं फूर एक्जामपल छे गुणा दस जमा साथ गुणा दस ये तुमारी किताब में दिया हुआ है छे दाई साट जमा साद दाई सत्तर साथ और छे तेरा यानि एक सो तीस हो गया और इसका इधर क्या हो जाएगा छे जमा साथ बराबर तेरा यानि तेरा गुणा दस बराबर एक सो तीस हो गया लेकिन अगर हम ऐसा कर लें कि जैसा साथ गुणा जमा छे गुणा दस वह हमने भी bracket नहीं लगाया है तो 7 जमा 6 या 6 जमा 7 जो भी है अगर हम यह बात करें तो इसे हम 7 जमा 6 दाई 60 यानि 60 आ जाएगा और जबकि आना चाहिए था कितना? 130 तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें यहां bracket लगाना पड़ेगा तो इस तरीके से bracket से हमें यह पता चलता है कि जो bracket के अंदर की संख्या है वो एक ही है जैसा 7 और 6 13 गुना 10 बराबर 130 हो गया इसी तरीके से हमने यहां इस bracket का हम विस्तार भी कर सकते हैं तो यहां सिर्फ इतना ही दिया हुआ है कि bracket में जो संख्या लिक्की हुई है वो एक ही संख्या होती है अच्छे इसमें इस एक चीज और बची है यह आखरी बिंदु है आपके इस चैप्टर का इस अध्याय का इसमें रोमन संख्यानकों की बात की गई है रोमन नमबर्स असल में अभी तक हमने जो संख्यानक पढ़े है वो इंडो अरेबिक नुमेरल्स होते हैं यानि के हिंदु अरेबिक संख्यानक होते हैं जो पद्धति हम अभी तक पढ़ रहे थे लेकिन उसके साथ साथ अब हमने रोमन अंकों की बात की है जैसे रोमन अंकों का प्रयोग आपने बहुत सी बार देखा होगा जब हम क्लास लिखते हैं तो वहां लिखा जाते हैं फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास या फोर्थ क्लास या एट्थ क्लास और अगर हम घड़ी पर देखें तो घड़ी पर भी कई बार हम देखते हैं यहां first, यहां second, यहां third, इस तरीके की संख्याएं लिखी रहती है, तो यह जो numbers आप देख रहे हैं, यही रोमन numbers है, रोमन संख्यांग है, तो हम रोमन अंकों की अगर बात करें, तो उसमें जैसा आप पहले जो भारती पदती हैं, उसके आंक लिख देते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, तो यह first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, और tenth, इसके अलावा अगर हम बात करें, पचास की, तो पचास को L लिखा जाता है, अगर हम 100 की बात करें, उसको C लिखा जाता है, अगर हम 500 की बात करें, उसको D लिखा जाता है, और 1000 को यहां M लिखा जाता है, यहां आपने देखा होगा कि एक तो first है एक ये V है और एक X है यानि 10 तक की जितनी भी संख्याएं है वो इन तीन जो symbols है उन्ही से बनी हुई है यानि अगर हम 5 की बात करें तो ये 5 क्या है V है अगर इससे पहला अंक यानि 4 लिखना हो तो इसके पहले आई लगा देंगे अगर इसके बाद का लिखना हो तो इसके बाद में लगा देंगे जैसे बाद का 7 है तो 2 लगा दिया 8 है तो 3 लगा दिया फिर 10 की अगर हम बात करें तो ये 10 को X से represent किया जाता है इसलिए अगर 10 यानि 9 लिखना हो तो i इधर लगा देंगे और अगर 11 लिखना होता तो क्या करते आई उधर लगा देते 14 तक यही काम होता और यही काम हम आगे तक 50 तक लिखते हुए करते हैं और अगर हम 50 की बात करें तो उसमें L और 100 की बात करें C 500 की बात करें D और 1000 की बात करें M हो जाता है बस यहां आपको यह ध्यान रखना है कि अगर पहला अंक हो तो उससे पहले लगाएने अगर बाद में हो तो उसके हम बाद में लगाते हैं जैसा यह आप देख रहे होंगे इसी तरीके से बड़ी संख्याय भी आप लिख सकते हैं तो हम क्या करेंगे 30 को सीधा 3 X बना देंगे चुट्टी यह 30 हो गया लेकिन अगर हम इसी के साथ में अगर हमें लिखना हो 65 तो 65 को क्या लिखेंगे देखो यह वहाँ आपका 65 की अगर हम बात करें तो यह वह गया 50 जमा 10 जमा 5 तो 50 का क्या हो गया अभी हमने बताया था L 10 डशास का क्या हो गया एक्स और पांच का क्या हो गया है इसी तरह आगर हमने चालिस लिख्वा ओ तो lust चालिस क्या हो जाएगा पचास-धर्य कितना हैभी उल्लेका और दस एद सम करें है तो मैंने बता है था कि अगर कम करने का हो तो उसे पहले लिखते हैं यानि X यहां आजाएगा तो यह X और L करके 40 हो जाएगा अगर हमें लिखना हो 110 110 का हम क्या लिखेंगे 100 जमा 10 100 का क्या था C और 10 जुड़ रहा है तो जुड़ने वाला इधर जाता है तो 10 का X हो गया तो यह तो इसी प्रकार हम आगे भी लिख सकते हैं इसी तरह कि और भी संख्याएं आप लिख सकते हैं यहां आपको बस जो में संख्याएं हैं वो हैं यह आई V, X, L, C, D, M इसी प्रकार आप बहुत सारी और भी संख्याओं का प्रदर्शन यहां हम कर सकते हैं प्यारे बच्चो इस प्रकार आज ये आपका पहला अध्याय हमने कंप्लीट किया है इसमें काफी समय लगा उसका कारण यह रहा कि यह हमारी शुरुआत थी तो आगे के वीडियो में और रोचक तरीके से हम समझाने का प्रयास करेंगे और इस तरह के और भी वीडियो आप देखने के लिए इस संस्था के चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और लाव उठाइए और दूसरों तक इसको पहुंचाइए जो भी आपके साथ ही स्टुडेंट्स हैं जो कहीं भी पढ़ रहे हैं उन तक इसका लिंक जरूर भेजिएगा धन्यवाद जय है